पवन सिंग लोगसभा चुनाओ 2024 के रण में उतर चुके हैं। काराकाट लोगसभा सीट से वह निर्दलिये अपनी चुनावी किस्मत आजमा रहे हैं। इस बीच एक खबर सामने आई है कि पवन सिंग के चुनाओ प्रचार में भोजपूरी के ट्रेंडिंग इस्तार खेसारी लाल यादव आएंगे। इसकी जौनकारी खेसारी लाल यादव ने खुद दिया। उन्होंने कहा कि दो मई को वस्त चुनाओ प्रचार में आने वाले हैं। दरसल सोशल मीडिया पर खबर चल रही है कि पवन सिंग के खिलाफ चुनाओ प्रचार करने के लिए अक्ष्रा सिंग, मनूज दिवारी, रवी गिशन, दिनेश लाल यादव निरहुआ और कंगना रनोत आने वाली हैं। वही कुछ लोगों के तरफ से पवन सिंग को नचनिया कहे जाने पर भोजबूरी के पावर स्टार ने खुद जवाब दिया। पवन सिंग ने कहा कि हमको नचनिया कहने वाले इस बात को कैसे भूल रहे हैं? कि जिन्हें आप मेरे खिलाब प्रच्वार करने के लिए बुला रहे हैं, वह क्या हैं? दरसल जब से काराकाट लोगसभा सीट से पवन सिंग ने चुनाव लड़ने का एलान किया है, तब से बिहार में इस सीट को लेकर चर्चा सबसे ज़ादा हो रही है, अब केंद्रे मंतरी आरके सिंग ने पवन सिंग को लेकर खुली चेतावनी दी है, बीजेपी नेता आरके सिंग जगदीजपूर के टाउन हॉल में 30 अप्रेल 2024 मंगलवार को NDA कारिकरता सम्मेलन को संबोधि कर रहे थे, इस दोरान केंद्रे मंतरी ने भुजबूरी स्टार पवन सिंग पर बयान दिया, उन्होंने कहा कि वह बैठ जाएं, अगर कारकाट से चुनाओ लरेंगे तो उनको पार्टी से निश्कासर करा देंगे